कि वीडियो देखने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें ताकि आप मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले देख सकें हेल्डू थ्रेंड्स कैसे आप सब्सक्राइब में हमने बैसिक कुरती का पैटन बनाना सीखा था आज आज हम उसी पैटन को रख करके कुरती को कट करेंगे देखहिए मैंने यहाँपर ओ पैटन को रखा एंब predicul को रखे और इसको बिल्कुल ऐसे ही इसी के बिल्कुल नाप्षाम कट करेंगे क्योंकि हमने इसमें मार्जिंग पहले से अब मैं इसे आपको कट करके दिखावती हूँ करने से ले बिफोर आपार्ट यहां पहले बैग का इसा त्यार करेंगे इसे तरह हमें कट करने हैं इसको पूरा आप और आप से तरह आपको करका इसे किया अब मैं इसे लाओ पूरार्ट नाप्ट से करेंगे इसे खूरा आपको करकावाब यहीत हूरा है विए लाओ तोराब कि आर यह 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 पिर यह जो नुआ यह वो युट को यह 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 हमने शोल्डर कट लिया यह हमारा नेट लाइन नट कटेबार यह हमने कट कर लिया सेम इसी तरीके से हम इसका फ्रंट भी कट करेंगे मैं आपको कट करके दिखाती हूं है यह हमने यहाँ पर पैटन रख लिया यह हमने पहला पैटन बाद का हिसा जो कट किया था वह मैंने यहाँ पर रखिया अब इस पैटन को रख इस पैटन के हेल्प से मैं ये इसका फ्रेंट लिता कट करूंगी से इसी तरीके से जैसे जैसे हमने ये कट किया था इसकी इसको कट करेंगे ये ये हमने फ्रण्ट और बैक कट करके तेयार कर लिया अब हम इसके स्लीप काटेंगे चीए सलीप इस कभी स्लीप का पैटन में लास्ट वीडियो में अपने दिखाया था तो उस पैटन की हैल्स से ही हम स्लीप कट तरेंगे तो चलि हम लिए गरती है हम यह मरौ ЕгоBow ओ और इसको मैंनेيع कपड़े यह रखके इसे रखके कॉट कर लेंगे हम कर लेंगे हम कर लेम इसको लाइनिंग करेंगे इस से इसे ओपन करेंगे और यहां पर रखके हम अंदर वाले हिट्से को बनाएंगे यह मनें कर दे दिया तो यह हमारा प्रेंट और बाक स्लीज तयार है अब हम इसे इसी तरह कट करेंगे यह नहीं आर ऐसे कट किया इसको सीधा करेंगे ऐसे इन इसको फिल यह हमने ऐसे कट किया इसे किया और यह और यह नहीं नहीं यह मैंने कट कर लिया अब हमें इसका फ्रेंट का हिसा कट करना है पहले हम इसको बीच में से कट करेंगे यहां से इस तरीके से इस तरीके से इस पोर पोल था यह हमने फ्रेंट और बैक आए कर लिया कि इसको बरावर करेंगे ऐसे बरावर किया यहां पर हम इस हिस्ते पर यहां पर हम इसको उसे प्रक्ट करेंगे है पिर हम यह हो गया आपका ऐसे तयार हो पिर हमें क्या दरना है इसको एक पार्टिस का और इस पार्टिस का खोलना है इस तरहीं किसे ओपन करेंगे और यहां पर हम इसे थोड़ा सा अंदर की साइड में होता है इसलिए हम इसको थोड़ा सा शेप देंगे अंदर की साइड में तो यह हमारा फ्रेंट हो जाया रेडी इस तरीके से यह हमारा फ्रेंट तो तयार है इस तरीके से हमारा यह फ्रेंट हिस्ता भी तयार है बाजू स्लीप्स का अब हमें पाइपिन जोड़नी है तो पाइपिन के लिए हम इसको आड़ा कपड़ा लेंगे इसका आड़ा लेंगे इसमें पाइपिन जोड़ेंगे इतना इतना हमारा कप्रापिध करेंगे तक्रीब तक्रेब करेंगे 30 तप्रीब दो इंशी चिंग नेंगे इस तरीब प्र रिमिया है niezante अब इसको जॉइन करके हम पाइपन लगाएंगे खुट्ती के नेक पे इस तरीके से हमाई दो पाइपन तयार होगी इसलिए हम पाइपन निकाल लेंगे दो इंचिस की तो इंचिस की पाइपन होगे इसलिए एक पाइपन निकालेंगे थोड़ी सी पत्ली होगी यह वाली पकोई नी हम इसको कर लिया यहारे मेट के लिए पाइपन इसलिए तरहा रहा है यह हमने कुर्थी को स्टिच कर लिया है अब देख तक है मैंने यह कुर्थी को स्टिच कर दिया है अब हम इसका साइड का बनाएंगे जो मुद्ध इसको हम ऐसे कट एसे मोड़ेंगे एक पार और यह दूस्वी दो दो वार इसको फोल्ड के हमने ऐसे घर गए तब देखो फोल्ड किया और इसको हम आपकर लिएंगे पिनप करेंगे कि इस तरीके से मोड़ मोड़ के हमें चारो साइड में पिनप करना है इसको यह हमारा साइड वाला इससा है इसको ऐसे पिनप करेंगे इस तरीके से इसको को इस तरीके से पोल्ड करेंगे आप और फिर पिन अप फोल्ड एन पिन इस तरीके से हमने फोल्ड किया जैसे ही हमने किया है जैसे हमने ये वाला हिस्सा किया है पिन अप वैसे हमें ये वाला हिस्सा भी करना है और ये बाकी के दो हिस्से भी करना है ये हमने सब को पिन अप कर लिया है अब हम इसको ते मिश्सी तरीके से इसटीच करेंगे एसी इस तरह के इससे इस्टिच करेंगे ये हमारी कूर्ती अल्मस्त तयार हो जाएगी में इनoter फिर सब्सक्रकव कर rained Demok है है इस तरीकेसे स्टिश हो चुका है affirm myS me sleep लगानी इन्हेश लीव है और अब हमेज़ लगाना है तो इसमें हम पहले फ्रेंट और वैग देख लेंगे यह यहां मेरा फ्रेंट एरिया है यह अब हम फ्रेंट का हिस्था फ्रेंट में रख करके यहां पर यहां पर मैंने एक क्रॉस का निशान लगा आए यह ऐसे ताकि पता चल सके इसको मुल्टा करेंगे ऐसे और इसको रखेंगे इस तरीके से इसको इसके साथ इसको पिन अप कर देंगे इस तरीके से इसको पिन अप करते हुए आम इन बाजुओं को अपनी कुर्टी के साथ अताच कर लेंगे ऐसे पूरे यहार से लेके यहार तक हम पूरा इसको अटैच करेंगे तो दो साइड ऐसी करना है इसको अटाच करते चले जाएंगे इसको हूँ इस तरीके से अटाच करेंगे तो यह हमारा बाजू अटाच हो चुका है इसी तरह हम यह देखिए यह हमारी स्लीव अटाच हो चुकी है इस तरीके से अटाच करेंगे इस तरीके से अटाच होगी यह देखिए इस स्लीव हमारी टाच हो चुकी है इसी तरह हम इस साइड भी स्लीव को अटाच करेंगे हम इस दोनों स्लीव को पीन अप कर दिया है अब हम इसको स्टीच करेंगे ऐसी ही बिनकुल इस तरीके से स्टीच करेंगे इसे पर इसके बाद हम इस नेकंडाइन पर पाइपिन लगाएंगे cross-parti से तो चलिए पहले हम sleeve को stitch कर लेता है यह हमने sleeves को attach कर लिया है अब हम जहां पर गले पे cross-parti का piping लगाएंगे यह मेरा cross-parti का piping इसको हम कि ऐसे रखेंगे इसको मैंसर रखेंगे पाइपन पत्टी को और फिर इसको भी फिनफ करते चले जाएंगे इज़्डम इसको वराबर में रखें इसको एसके पिनफ कर लेंगे इस तरह कैसे पिनफ करते जाएंगे इसको इस तरह कैसे पिनफ कर दीए इस तरह करते ले इसके लesh मHer वरााइप temperature चले ग्याएंगे लैस इस तरह वी इसको पाएंगे लेगर आएंगे किर्फ ग surrounds किरेंगा को शार्णोप्ज किरेंगे अजये गुस्ट्रेटीर रह प्यीचिछ इसी तरह यह हमारा फ्रेंट का गला पाइप इन कर दिया है इसी तरह हम बैग का यह जो नेक है मेरा इसको भी हम पेनप करेंगे यह हमारा फ्रेंट और बैक दोनों में हमने पिन अप कर दिया है अब हम इसको ऐसी स्टिच करेंगे ऐसी स्टिच करके मैं आपको भी दिखाती हूं तो यह मेरा कुर्ति बन के पूरी तरीके से तयार है यह मैंने स्लीप्स लवा दिए इसकी फ्रेंचेस की और नेक को भी स्टिच कर दिया है आपको मेरा यह आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज आप मुझे कॉमेंट करके बताएं साथ ही मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करे और सब्सक्राइब करें